Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं IUPAC naming for alkene compound. Alkene क्या होता है? Carbon carbon containing double bond. So ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, अगर आपने पिछले की वीडियो नहीं देखी है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देती हूँ, वहाँ पर जाके आप वीडियो देख सकते हो, ठीक है। वो वीडियो देखने के बाद अगर आप ये वाली वीडियो देखते हो तो आपको आराम से सभी टॉपिक समझ में आएंगे, कैसे I P, IUPAC naming करना है, कैसे आपको नंबरिंग करनी है, ठीक है, प्रीफिक्स क्या लिखना है, सफिक्स क्या लिखना है, ये सब आपको समझ में आएगा। अगर आप डायरेक्टली ये वीडियो पे जंप करते हो तो आपको शायद कुछ समझ में ना आए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो यहाँ पर देखिए पहला एग्जाम्पल, अभी यहाँ पर हमें इस कंपाउंड की iupac naming करनी है। ये अल्किन का कंपाउंड है, ठीक है। अभी इस कंपाउंड का नेम क्या है, iupac name क्या है इस कंपाउंड का? अल्किन का कंपाउंड ये तो हमें पता चल गया because यहाँ पर एक डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, ठीक है। कार्बन कार्बन के बीच में अगर डबल बॉन्ड प्रेजेंट हो, कोई भी कंपाउंड दिया गया है, अगर उसमें कार्बन कार्बन के बीच में एक भी डबल बॉन्ड प्रेजेंट हो तो हम क्या मानते हैं, वो अल्किन का कंपाउंड है। सो इसकी iupac naming क्या होगी, तो यहाँ पर रूल होता है, ठीक है। सबसे पहले आपको कार्बन कार्बन की लंबी चेन सिलेक्ट करनी पड़ती है। अभी अल्किन की iupac naming कर रहे हैं तो यहाँ पर हमें वो कार्बन कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करनी है जिसमें डबल बॉन्ड भी प्रेजेंट हो। सो ये रहेगी हमारी कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन, सो इसे हम सिलेक्ट कर लेते हैं। सेकेंड रूल क्या होता है, नंबरिंग। तो हमें नंबरिंग वहाँ से करनी रहती है जहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़े। तो यहाँ से नंबरिंग करेंगे तो डबल बॉन्ड पास में पड़ेगा, one two three four five. Then next naming लिखेंगे। सो यहाँ पर लॉन्गेस्ट चेन में कितने कार्बन है, फाइव कार्बन है। सो वर्ड रूट क्या आ जाएगा, पेंट। Then double bond की पोजीशन क्या है, यहाँ पर देखिए, यहाँ से हमने नंबरिंग की तो यहाँ से सेकेंड कार्बन पर प्रेजेंट है डबल बॉन्ड। अभी यहाँ पर बहुत से बच्चों को कन्फ्यूजन होगा कि यहाँ पर देखिए थर्ड कार्बन पर प्रेजेंट है डबल बॉन्ड, मैम सेकेंड क्यों बोल रही है, because हमने नंबरिंग यहाँ से की थी, ठीक है। तो यहाँ से देखिए इस कार्बन के आगे डबल बॉन्ड है, ओके, कार्बन के आगे डबल बॉन्ड है, सेकेंड कार्बन के आगे डबल बॉन्ड है, इसलिए हम सेकेंड पोजीशन मेंशन करेंगे। तो यहाँ पर हम मेंशन करेंगे टू। Then double bond के लिए सफिक्स क्या लगाते हैं हम, इन। सो कंपाउंड का नेम क्या हुआ, पेंट टू इन। इस तरीके के एग्जांपल हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हैं प्रीवियस वीडियो में, ठीक है। आप वहाँ से आप जाकर डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहाँ पर आप जाकर वीडियो देख सकते हो। Then next, अभी यहाँ पर देखिए इस तरीके के जो एग्जाम्पल होते हैं वो हमें यहाँ पर डिस्कस करना है। सो, अभी यहाँ पर कार्बन कार्बन की लंबी चेन कौन सी होगी, अभी यहाँ पर देखिए अगर आप ये वाली कार्बन चेन को देखते हो तो कितने कार्बन इसमें, वन टू थ्री फोर, ये फोर कार्बन की चेन है जिसमें डबल बॉन्ड भी आ रहा है।
अगर हम ये वाली चेन देखते हैं वन टू थ्री फोर, ये फोर कार्बन की चेन है, बट इसमें देखिए कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड नहीं है, सिंगल बॉन्ड है, तो इसे हम सिलेक्ट नहीं कर सकते, ठीक है। Because यहाँ पर देखिए सभी कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, हमें वो कार्बन की का, कार्बन कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करनी है जिसमें डबल बॉन्ड भी प्रेजेंट हो, because हम अल्कीन की iupac naming कर रहे हैं, ठीक है। तो ये वाली देखिए, ये वाली जो कार्बन की चेन है इसमें एक डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, सो यही होगी कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन, तो इसे हमने सिलेक्ट कर लिया। Then next numbering करेंगे, तो नंबरिंग कहाँ से करेंगे, जहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़े। तो यहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़ रहा है, सो यहीं से नंबरिंग करेंगे। This is first carbon, second, third and this is fourth carbon. अभी यहाँ पर देखिए लॉन्गेस्ट चेन के बाद यहाँ पर सब्सटेंट प्रेजेंट है, कौन सा सब्सटेंट है, ये है मिथाइल। ओके, तो सेकेंड कार्बन पर प्रेजेंट है मिथाइल, तो यहाँ पर हम लिखेंगे सबसे पहले position second, then methyl. All right, longest chain में कितने कार्बन है, टोटल फोर कार्बन है, सो वर्ड रूट क्या आ जाएगा, ब्यूट। डबल बॉन्ड की पोजीशन क्या है, यहाँ पर देखिए पहले वाले कार्बन के आगे डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, ठीक है, तो डबल बॉन्ड की पोजीशन क्या है, वन। सो यहाँ पर हम लिखेंगे वन और डबल बॉन्ड के लिए सफिक्स क्या आता है, ene. See this one. So यहाँ पर कार्बन की लंबी चेन कौन सी है जिसमें डबल बॉन्ड भी है। सो अगर हम ये वाली चेन देखें वन टू थ्री फोर, ये है फोर कार्बन की चेन जिसमें डबल बॉन्ड आ रहा है। अगर हम ये वाली चेन काउंट करें वन टू थ्री फोर, तो ये भी फोर कार्बन की चेन है जिसमें डबल बॉन्ड आ रहा है, ठीक है। तो आप दोनों में से किसी भी चेन को कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन मान सकते हैं, क्योंकि दो तरीके से हमें फोर कार्बन की चेन दिख रही है जिसमें डबल बॉन्ड भी आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, सिंपली ये जो स्ट्रेट वाली चेन दिख रही है इसे सिलेक्ट कर लेंगे। Then next numbering करना है, सो हमें नंबरिंग वहाँ से करनी है जहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़े। तो अगर हम यहाँ से नंबरिंग करते हैं लेफ्ट हैंड साइड से, so this is first carbon, this is second carbon. Second carbon पर प्रेजेंट है डबल बॉन्ड। अगर आप राइट से नंबरिंग करते हो सो वन टू, राइट से नंबरिंग करने पर भी डबल बॉन्ड को सेकंड पोजीशन मिल रहा है। मतलब इस कंपाउंड में हम जब दोनों तरफ से नंबरिंग कर रहे हैं डबल बॉन्ड की पोजीशन सेम आ रही है। तो इस तरीके के जब iupac naming आप करते हो जहाँ पर डबल बॉन्ड की पोजीशन दोनों तरफ से सेम हो, उस कंडीशन में आप नंबरिंग कहाँ से करोगे, तो वहाँ पर आपको सेकेंड प्रायोरिटी देनी है सब्स्टिट्यूएंट को। जब डबल बॉन्ड की पोजीशन दोनों तरफ से सेम आए तब आपको नंबरिंग कहाँ से करनी है, आपको नंबरिंग वहाँ से करनी है जहाँ से ये सब्स्टिट्यूएंट पास में पड़े। ऑलराइट, तो ये सब्स्टिट्यूएंट पास में कहाँ से पड़ेगा, यहाँ से पड़ेगा, लेफ्ट हैंड साइड से। This is first carbon, this is second, third and fourth, ठीक है। तो हमने नंबरिंग कर दी, अब नेमिंग कर लेते हैं। तो सेकेंड कार्बन पर प्रेजेंट है substituent that is methyl, तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू मिथाइल।
लॉन्गेस्ट चेन में फोर कार्बन है, सो वर्ड रूट आ जाएगा ब्यूट। डबल बॉन्ड की पोजीशन क्या है, हमने नंबरिंग यहाँ से की, सो सेकेंड कार्बन पर प्रेजेंट है double bond, so two ene. Then next fourth example देखिए, यहाँ पर ये है कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन, बिकॉज इस चेन में यहाँ पर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, ये फाइव कार्बन की चेन है और यहाँ पर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, सो इसे हम सिलेक्ट कर लेंगे। ये है कार्बन की longest chain. Then next numbering कहाँ से करेंगे, जहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़े, सो यहाँ से नंबरिंग करेंगे, सो वन टू, सेकेंड कार्बन पर डबल बॉन्ड आ रहा है, अगर हम यहाँ से नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री तो थर्ड कार्बन पर डबल बॉन्ड आएगा, मतलब यहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से सेकेंड कार्बन पर डबल बॉन्ड आ रहा है, अगर हम यहाँ से नंबरिंग करें तो थर्ड कार्बन पर डबल बॉन्ड आ रहा है। सो लोवेस्ट नंबर कहाँ से मिल रहा है डबल बॉन्ड को, यहाँ से मिल रहा है, ठीक है, इसलिए हम नंबरिंग कहाँ से करेंगे, यहाँ से, one two three four and this is fifth carbon. अभी यहाँ पर देखिए थर्ड कार्बन पर प्रेजेंट है substituent that is methyl group, so यहाँ पर हम लिखेंगे थ्री मिथाइल। लॉन्गेस्ट चेन में फाइव कार्बन है, सो पेंट। डबल बॉन्ड की पोजीशन क्या है, second, so to, double bond के लिए सफिक्स आ जाएगा ene. Now see the last example that is fifth example. So यहाँ पर देखिए ये है कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन जिसमें डबल बॉन्ड भी प्रेजेंट है। देन नेक्स्ट नंबरिंग करेंगे, सो नंबरिंग कहाँ से करेंगे, जहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़े, सो यहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़ेगा, इसलिए हम राइट हैंड साइड से नंबरिंग करेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। अब यहाँ पर देखिए थर्ड कार्बन और फोर्थ कार्बन पर प्रेजेंट है सब्स्टिट्यूएंट दैट इज मिथाइल, तो यहाँ पर हम पोजीशन मेंशन करेंगे three comma four, two times methyl है इसलिए हम लिखेंगे डाई मिथाइल। लॉन्गेस्ट चेन में सिक्स कार्बन है, सो वर्ड रूट आ जाएगा हेक्स। डबल बॉन्ड की पोजीशन क्या है, second, so two ene. So इस तरीके से आप alkene कंपाउंड की iupac naming कर सकते हो। आई होप कि आपको ये टॉपिक समझ में आया हो। अगर वीडियो समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए।